तो मैं हूँ राहुल और आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। तो दोस्तों यहाँ पे आप आपका Oil India Limited का जो है वो उसका थोड़ा वैकेंसी निकल के आया है। आपको कुल नौ वैकेंसी निकल के आया है। तो ऑल इंडिया कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। इसका ऑनलाइन अप्लाई जो है स्टार्ट हो चुका है दोस्तों, दो तारीख से इसका ऑनलाइन अप्लाई स्टार्ट हो चुका है। तो दोस्तों मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि इसमें जो पोस्ट है वो कि आपका पोस्ट कैसा है और कितना क्वालिफिकेशन चाहिए और आप इसमें कैसे मोबाइल से या कंप्यूटर से अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं सब कुछ आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ, तो आप वीडियो को एंड तक देखिए और मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल सके। तो दोस्तों यहाँ पे जो है नौ नौ वैकेंसी निकल के आया है। पहला जो वैकेंसी है पहला पोस्ट का नाम है senior senior assistant stenotypist grade seven. इसका जो आपको सैलरी होगा इसके सिक्सटीन थाउजेंड से लेके थर्टी फोर थाउजेंड के बीच में आपका सैलरी होगा। कुल पोस्ट है आपका थ्री पोस्ट है और इसमें आपको ग्रेजुएट होना पड़ेगा। ग्रेजुएट के साथ साथ आपको कंप्यूटर टाइपिंग का नॉलेज होना चाहिए। आप एक मिनट में एट्टी वर्ड टाइप करना आपका नॉलेज इस इसका नॉलेज होना चाहिए। तो आपको इसके साथ आपको सिक्स मंथ का कंप्यूटर डिप्लोमा सर्टिफिकेट चाहिए। तो आपके पास ये नॉलेज है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे दूसरा जो पोस्ट है senior assistant Hindi translator grade seven, इसका जो सैलरी है सेम है सिक्सटीन थाउजेंड से लेकर थर्टी फोर थाउजेंड तक। और यहाँ पे पोस्ट है, एक पोस्ट आपको दिखने को मिलेगा। यहाँ पे आपका जो है ग्रेजुएट होना पड़ेगा इंग्लिश मेजर लेके और आपका जो है सर्टिफिकेट होना चाहिए हिंदी ट्रांसलेटर का डिप्लोमा होना चाहिए या आपका जो है six month computer certificate diploma होना चाहिए। तो ये था ग्रेजुएशन क्वालिफिकेशन का। फिर दूसरा जो पोस्ट है तीन नंबर वाला वो है junior assistant one clerk cum computer operator grade five. तो इसका जो आपको सैलरी है उसको देखने को मिलेगा आपको थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड से लेके ट्वेंटी एट थाउजेंड तक आपको देखने को मिलेगा। तो इस इस यहाँ जो आपको कुल पोस्ट मिलने कुल पोस्ट है वो चार पोस्ट है। तो यहाँ पे आपको एच एस पास होना पड़ेगा, साथ में आपको टेन प्लस टू या एच एस पास, साथ में आपको सिक्स मंथ कंप्यूटर डिप्लोमा चाहिए और साथ में आपका जो है M S Word, M S Excel, M S PowerPoint आपको क्लियर होना चाहिए और आप एक मिनट में आप थर्टी वर्ड टाइप करना आपको आ, आ, आना चाहिए। थर्टी वर्ड आपको टाइप करना आना चाहिए। तो ये था इसका क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट। तो आपका ये क्वालिफिकेशन है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। जो जूनियर असिस्टेंट है चार नंबर वाला पोस्ट ये है junior assistant Hindi typist cum operator computer operator grade five. तो इसका सैलरी सेम टू सेम है, थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड से लेके ट्वेंटी एट थाउजेंड तक है। और यहाँ इसका जो क्वालिफिकेशन है वो आपको टेन प्लस टू होना पड़ेगा, मतलब मतलब एच एस पास होना पड़ेगा और सिक्स मंथ का कंप्यूटर डिप्लोमा सर्टिफिकेट आपका होना चाहिए। साथ में आप आ, हिंदी और इंग्लिश बाइलिंगुअल टाइप करना आपको आना चाहिए। कंप्यूटर में एक मिनट में आपको थर्टी वर्ड टाइप करना आना चाहिए। तो ये जो है आपका क्वालिफिकेशन था। तो यहाँ जो एज लिमिट है, आप जेने अगर जनरल कास्ट है का है तो आपको एटीन इयर्स होना चाहिए और आपको मैक्सिमम थर्टीन थर्टी इयर्स होना चाहिए। जो एस सी का है, एस सी एट्टी या एटीन इयर्स होना चाहिए मिनिमम और मैक्सिमम थर्टी फाइव इयर्स है। तो ओबीसी का है एटीन इयर्स मिनिमम और मैक्सिमम थर्टी थ्री इयर्स। तो ये था एज लिमिट। तो आपका जो नेक्स्ट वाला जो आपको रजिस्ट्रेशन फ़ी रजिस्ट्रेशन फ़ी इसका आपका नील नहीं है, तो आपका जो जनरल और एबीसी वाले हैं तो उसको आपको दो सौ रुपये का रजिस्ट्रेशन आपको फ़ी ऑनलाइन पेमेंट करने पड़े पेमेंट करना पड़ेगा रजिस्ट्रेशन के दौरान ऑनलाइन एप्लीकेशन के बीच में। तो ये आपको पेमेंट करना पड़ेगा। जो आपका यहाँ के सिलेक्शन प्रोसेस होगा, सिलेक्शन प्रोसेस आपका दो स्टेप का होगा। एक एक आपका होगा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जिसमें आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे, और दूसरा होगा आपका स्किल प्रोफिशिएंसी टेस्ट। तो इसमें आपका कंप्यूटर नॉलेज देखा जाएगा, कंप्यूटर का आपका प्रैक्टिकल टेस्ट होगा, आप कैसे टाइप कर सकते हैं, तो ऐसा टेस्ट होगा। तो पहला जो टेस्ट है इसमें आपको सौ मार्क का क्वेश्चन आएगा, general English and general knowledge awareness awareness से आपको ट्वेंटी परसेंट का क्वेश्चन आएगा। तो reasoning, arithmetic, numerical and mental ability से आपको ट्वेंटी परसेंट का आएगा। डोमेन और रिलेवेंट और सब्जेक्ट नॉलेज से आपको सिक्सटी परसेंट का आएगा। तो आपको हंड्रेड मार्क का क्वेश्चन आएगा। तो दोस्तों मेरा हिंदी थोड़ा वीक है, आप कुछ भी समझा नहीं हो तो मुझको कमेंट कर सकते हो, पूछ सकते हैं। तो आपका जो कंप्यूटर प्रैक्टिकल टेस्ट होगा ये भी सौ मार्क का सौ परसेंट का ही होगा। तो प्रैक्टिकल हैंड टेस्ट होगा आपका, ऐसा वगैरह होगा। आपको देख सकते हैं, आप इस ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को देख सकते हैं। मैं मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूंगा, आप इससे वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको कंप्यूटर टेस्ट में आपको फिफ्टी परसेंट पाना पड़ेगा, फिर आप वहाँ पे पास हो पाएंगे। तो दोस्तों ये था इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो यहाँ पे आप आपका जो ऑनलाइन अप्लाई स्टार्ट हुआ है दो टू सिक्स टू थाउजेंड ट्वेंटी से इसका स्टार्ट हुआ है और लास्ट डेट है one seven two thousand twenty. तो आपका जुलाई के एक तारीख तक आपका इसका लास्ट डेट है, आप इतने दिन तक आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आप इंटरेस्ट है तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए मैं आप सबको इसका थोड़ा ऑनलाइन एप्लीकेशन कैसे कर सकते हैं इसका बता देता हूँ।
तो दोस्तों आप अपने मोबाइल में या आप कंप्यूटर में आप जाइए, आप, आप मैं कंप्यूटर ही प्रेफर करूँगा, तो आप या इसको कंप्यूटर में ही अप्लाई करें। तो मैं आपको मोबाइल से ही दिखा देता हूँ। तो आप अपने गूगल क्रोम में जाके आप टाइप कीजिए या जो दिख रहे हैं C D N dot D G A L M dot C O dot com e forms, ऐसा आप टाइप कर दीजिए तो आपको ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। तो आप यहाँ पे इसको desktop साइट कर लीजिए। तो desktop साइट मैंने कर लिया, desktop साइट यहाँ का हो रहा है। तो desktop साइट होने के बाद या इसको क्लोज कर दीजिए तो आपका फॉर्म खुल जाएगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, आपका पर्सनल डिटेल्स देके यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप कौन से पोस्ट पे अप्लाई कर सक कर, करना चाहते हैं तो वो ये आपको दिखा रहा है, तो इसको आप सर्च कर लीजिए। आप जूनियर एच एस पास है तो Junior Assistant में कीजिए और ग्रेजुएशन है तो सीनियर असिस्टेंट में कीजिए। तो आप यहाँ पे एक सिलेक्ट कर लेना। फिर आप यहाँ पे अपना पिन कोड डाल देना, आपका नाम देना यहाँ पे। फिर आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर अच्छे से डालना है, चाहे कोई गलती नहीं होनी चाहिए। आपको रजिस्ट्रेशन नंबर का मैसेज आएगा तो यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर दूसरी बार यहाँ पे और उसी मोबाइल नंबर को डालना है ठीक से। तो ईमेल आईडी को आपको दो बार डालना है यहाँ पे और यहाँ पे। तो लास्ट में आपको यहाँ पे जो अक्षर दिख रहा है यहाँ पर सेम टू सेम आपको आपको यहाँ पे टाइप करना है। टाइप करने के बाद आप यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक कर दीजिए। फिर आपके मोबाइल में एक मैसेज आएगा जो रजिस्ट्रेशन नंबर होगा और आपको एक पासवर्ड दिया जाएगा। तो मैं यहाँ पे आपको करके दिखा देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक कर रहा हूँ। तो सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप ओके कर तो सबमिट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपका एडमिशन एप्लीकेशन सीक्वेंस नंबर एक आ जाएगा, यहाँ पे आपका नाम आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं जो जो पोस्ट पे अप्लाई किया है तो यहाँ पे मेरा एप्लीकेशन नंबर आ गया है। फिर आपको क्या करना है, यहाँ से आपको को आपको कॉपी कर लेना है। यहाँ पे मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी कर लिया। तो आपको क्या करना है, फिर बैक करना है। फिर दोस्तों आपको मैं एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, उस लिंक पे आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आपको ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। फिर आप यहाँ के बॉक्स में टिक कर दीजिए। जो आपको यहाँ पे स्टार्ट पे नहीं क्लिक करना है, नीचे वाला जो ऑप्शन है ऑलरेडी रजिस्टर कैंडिडेट्स उसमें क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद ऐसा एक पेज ओपन हो जाएगा। आपके मैसेज, आपका मोबाइल में एक मैसेज आएगा, ईमेल आईडी में भी जाएगा, नंबर में भी जाएगा, जहाँ पे आपका यूज़र आईडी, एक यूज़र आईडी होगा और एक पासवर्ड होगा। तो यहाँ पे आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड आप वहाँ से कॉपी करके यहाँ पे डाल दीजिए। फिर आप लॉगिन कर लीजिए। तो मैं लॉगिन कर लेता हूँ।
तो दोस्तों मैंने लॉगिन कर लिया है। लॉगिन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं जो मेरा application form है वो नहीं खोल खुला है। तो यहाँ से इसके आगे मैं आपको नहीं बता सकता क्योंकि मेरा मोबाइल से मोबाइल से इसका application form नहीं खुलता है। आपको कंप्यूटर में बाकी प्रोसेस आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। तो दोस्तों इसके लिए सॉरी, मैं मोबाइल से नहीं कर सकता क्योंकि मैं मोबाइल से नहीं हो रहा है application form. आपको जहाँ यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको एक application form खुल जाएगा। तो एप्लीकेशन के खुलने के बाद आपको वहाँ पे अपना अपना क्वालिफिकेशन डिटेल्स और अपना पर्सनल डिटेल्स देके वहाँ पे फोटो सिग्नेचर अपलोड करके आप उसे सबमिट करके registration fees online ATM card से आप पेमेंट कर दीजिए। फिर आपका application form निकल आएगा, उसको आप प्रिंट कर लीजिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। तो वीडियो अच्छा लगा तो like and share करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो दोस्तों नेक्स्ट मिलते हैं वीडियो में। आज के लिए इतना ही काफ़ी। जय हिंद।